फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम ट्वेल्थ क्लास की प्रोज के फिफ्थ चैप्टर indigo के लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन की स्टडी करेंगे। फ्रेंड्स, ये एक मास्टर आंसर है। आप इस मास्टर आंसर को indigo के किसी भी लॉन्ग क्वेश्चन के लिए यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, बेहतर तो ये है कि आप किसी भी आंसर को ना रटो और अपनी ग्रामर को स्ट्रॉन्ग करो और किसी भी लॉन्ग क्वेश्चन का आंसर अपने शब्दों में दो। मगर यूपी के स्टूडेंट्स की ग्रामर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होती है कई वजह से, इसलिए उनको कुछ चीज़ें रटनी पड़ती हैं। फ्रेंड्स, अगर हम हर लेसन के चार या पाँच लॉन्ग क्वेश्चन रटें तो बहुत मुश्किल हो जाएगा और कुछ भी याद नहीं रहेगा, इसलिए मैंने आपके लिए मास्टर आंसर प्रिपेयर किया है। दोस्तों, दूसरी वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं और आप चैनल की प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कर लें। Rajkumar Shukla was an ordinary farmer like other farmers. Rajkumar Shukla एक साधारण किसान थे दूसरे किसानों की तरह। He was from Champaran in Bihar. वे बिहार में चंपारण से थे। He was uneducated but very strong. वे पढ़े लिखे नहीं थे मगर बहुत मजबूत थे। He decided to meet Gandhiji to solve the problems of sharecropping system which were made by landlords and Englishmen. उन्होंने गांधी जी से मिलने का इरादा किया बटाईदारी की समस्याओं को हल करने के लिए जो ज़मींदारों और अंग्रेज़ों के द्वारा बनाई गई थी। He went to Gandhi ji and told everything. Way Gandhi ji के पास गए और सब कुछ बताया। Gandhi ji promised him to go with him after Kanpur appointment. Gandhi ji ने उनके साथ चलने का उनसे वादा किया कानपुर की अपॉइंटमेंट के बाद। Rajkumar followed Gandhi ji everywhere. Rajkumar ने गांधी जी को हर जगह फॉलो किया। So Gandhi ji impressed his tenacity and reach Champaran with Rajkumar. इसलिए गांधी जी उनकी लगन से प्रभावित हुए और राजकुमार के साथ चंपारण पहुंच गए। Then Shukla led him to the house of a lawyer Rajendra Prasad and after it. फिर राजकुमार शुक्ला गांधी जी को वकील राजेंद्र प्रसाद के घर ले गए और उसके बाद at first Gandhi ji went to Muzaffarpur और उसके बाद गांधी जी सबसे पहले मुजफ्फरपुर गए। He found there that the condition of the farmers was very miserable. उन्होंने वहाँ पाया कि किसानों के हालात बहुत बदकिस्मत वाले हैं। And the lawyers were collecting big fee from the sharecroppers. और वकील बटाईदारों से एक बड़ी फीस इकट्ठा कर रहे थे। Gandhi ji scolded the lawyers for this. Gandhi ji ने वकीलों को इसके लिए डांटा। In Champaran the chief commercial crop was indigo.
चंपारण में मुख्य व्यावसायिक फसल indigo थी। Most of the land owners were British. ज़्यादातर ज़मीन मालिक ब्रिटिश थे। They forcibly used to do sharecropping with the farmers. वे ज़बरदस्ती किसानों के साथ बटाईदारी किया करते थे। Gandhi ji started his mission with many lawyers. Gandhi ji ने अपना मिशन शुरू किया कई वकीलों के साथ। He faced many difficulties. उन्होंने बहुत सारी समस्याओं का सामना किया। Many times he was stopped but he never stopped. कई बार उनको रोका गया मगर वे कभी नहीं रुके। He spend his precious one year on it. उन्होंने इस पर अपना एक कीमती साल खर्च कर दिया। And finally he won this fight. और आखिरकार वे ये लड़ाई जीत गए। आफ्टर that, उसके बाद Gandhi ji saw that in people was health problem. उसके बाद गांधी जी ने देखा कि लोगों में हेल्थ प्रॉब्लम है। So he manage doctors and medicines. इसलिए उन्होंने मेडिसिन्स और डॉक्टर्स का मैनेजमेंट किया। When he saw women in dirty dresses, जब उन्होंने औरतों को गंदे कपड़ों में देखा, he said to his wife to learn them manners. तो उन्होंने अपनी बीवी से कहा उन औरतों को तौर तरीके सिखाने के लिए। इन द लास्ट, आखिर में, Gandhi ji said that we should be independent. Gandhi ji ने आखिर में कहा कि हमें आत्मनिर्भर होना चाहिए। दोस्तों, अगर आपकी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल ifti sir को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.